Hello everyone, how are you? I hope कि आप सभी बहुत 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 ज़्यादा अच्छे होंगे। तो हम लोगों ने पिछले वीडियो में जो है मृदा के जो प्रकार हैं, मिट्टी के जो भी प्रकार हैं, हम लोगों ने उसकी चर्चा कर ली थी, ठीक है। आज का जो वीडियो होगा हम लोग इसमें मृदा का निर्माण और कुछ पॉइंट्स जो हैं डिस्कस करेंगे। उसके बाद इस चैप्टर को यहीं क्लोज करेंगे, यहीं पे बंद करेंगे। तो हम लोग चलिए स्टार्ट करते हैं मृदा का निर्माण से, ठीक है। तो मृदा का निर्माण जो है मुख्यतः चार तरीके से होता है: क्षरण, भौतिक क्षरण, रासायनिक क्षरण एवं खनिजीकरण व ह्यूमसीकरण। तो देखिए दोस्तों, क्षरण में होता है टूटना। तो मिट्टी का निर्माण जो है वो चट्टानों के टूटने से भी होता है, अर्थात जब चट्टान टूट टूट कर छोटे छोटे कणों में विभक्त हो जाते हैं तो वैसे प्रक्रिया से जो मिट्टी निर्माण होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, क्षरण कहते हैं। अब पहला प्रक्रिया हम लोगों ने जान लिया दोस्तों। अब है कि भौतिक क्षरण, दूसरा पॉइंट है। तो अब ऐसा नहीं है कि चट्टान जब स्वतः टूटते हैं तो वो इतने ज़्यादा टुकड़े हो जाते हैं उसके कि वो मिट्टी का रूप तुरंत ही ले ले, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। तो उसके लिए होता है क्या है कि भौतिक क्षरण होता है, अर्थात जब चट्टान किसी भी तरह से टूट जाता है छोटे छोटे भागों में। अब मान लिया जाए वो चट्टान पहाड़ पर टूटा है, अब वो हवाओं या फिर किसी भी भौतिक कारण से वो क्या होता है कि उस पहाड़ से नीचे गिर जाता है, और जैसे ही वो पहाड़ से नीचे गिरता है तो होता यूं है कि वो जो है उसके उस टूटे हुए चट्टान के और छोटे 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 टुकड़े हो जाते हैं। तो उसे ही, उस प्रक्रिया को ही हम लोग भौतिक क्षरण कहते हैं। अब होता यूं है कि जैसे ही वो छोटे छोटे टुकड़ों में और ज़्यादा विभक्त हो गया, अब हो सकता है मे बी या संभावना है कि वह फिर भी पूरी रूप से पूर्ण रूप से मिट्टी ना बने, तो उसके लिए होता है रासायनिक क्षरण। अब रासायनिक क्षरण क्या होता है दोस्तों कि अगर मान लिया जाए कि आ, पानी पानी या कोई भी रासायनिक तत्व उस मिट्टी ओ सॉरी उस पत्थर में, उस चट्टान के टुकड़े में रासायनिक अभिक्रिया कर ले तो क्या हो सकता है, जैसे कि दो चट्टानों के बीच में पानी जो जो है बर्फ के रूप में जम जाए और फिर अचानक से वो बर्फ टूटे तो इसके साथ चट्टान भी टूटेगा और फिर मिट्टी का निर्माण होगा, ठीक है। अब है चौथा चौथा नंबर है खनिजीकरण व ह्यूमसीकरण। देखिए ये अंतिम तरीका होता है मिट्टी के निर्माण का। इसमें क्या होता है कि खनिजीकरण व ह्यूमसीकरण विधि से जो है चट्टान मिट्टी में परिणत हो जाते हैं। इसकी चर्चा भी हम आगे करेंगे। अब मैंने इन चारों तरीकों को तरीकों की जो बात की, ये चारों एक दूसरे से स्वतंत्र हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक होगा तभी दूसरा होगा, सभी एक दूसरे मतलब स्वतंत्र है। कोई भी प्रक्रिया जो हो सकती है मिट्टी के निर्माण में, चाहे वो भौतिक चरण से हो जाए या साधारण चरण से हो या रासायनिक चरण से या खनिजीकरण व ह्यूमसीकरण से हो, ठीक। तो हम लोग सभी का थोड़ा थोड़ा discussion कर लेते हैं। सबसे पहला है क्षरण। क्षरण में है कि यह जो है मृदा निर्माण की जो प्रक्रिया होती है इसमें मंद क्रमिक व सतत होती है, बहुत धीरे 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 होती है, ठीक है। अब है सभी प्राकृतिक क्रियाएं प्रक्रिया जिनके द्वारा जनक शैलों का अपघटन होता है क्षरण है। अर्थात जितने भी प्राकृतिक क्रियाएं हैं, जैसे हवाओं के माध्यम से पत्थरों का उड़ टूटना, फिर पत्थरों का गिर जाना, इस तरह की जितनी भी प्राकृतिक प्राकृतिक क्रियाएं होती हैं उनके द्वारा अगरजनक शैल अर्थात मुख्य पत्थरों का जो टूटना होता है, मुख्य पत्थर जो अपघटित होते हैं, टूटते हैं, तो उसी प्रक्रिया को हम लोग क्षरण कहते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या लिखा। दूसरा है भौतिक क्षरण। दोस्तों देखिए, चट्टानों पर कार्य करने वाला यांत्रिक बल क्षरण है। ठीक है, यहाँ पे उसने लिखा है क्षरण क्या है, तो टूटने के समय जो जितना बल लगता है, जो बल है उसी को हम लोग क्षरण कहते हैं। ठीक है, मैंने ऊपर में आप लोगों से आप लोगों को बताया था क्षरण में होता है टूटना, वो भी सही है, और उस बल को भी हम लोग क्षरण कहेंगे जिससे चट्टान जो है टूट कर मिट्टी में परि, परिवर्तित होगा, उसे भी हम लोग क्षरण कहेंगे। ठीक है, अब देखिए भौतिक क्षरण में होता क्या है, तापमान में उतार चढ़ाव होता है, चट्टान की सतह का विस्तार संकुचन होता है, फिर पत, आ, इसके बाद क्या होता है, ठंडे मौसम में पत्थरों में दरार या जल जमाव हो जाता है। ठीक है, फिर पत्थर का विस्तार हो जाता है और फिर चट्टान आपस अपने आप से टूट जाते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या लिखा गया है। अब आगे दोस्तों कि ओलावृष्टि अर्थात जब बर्फ की जो पत्थरों की बारिश होती है, वर्षा और नदी जल भौतिक क्षरण के प्रमुख क्रमक है। अर्थात ये मुख्य जो है सपोर्टर होते हैं भौतिक क्षरण के मृदा को बनने में जो सहायक होते हैं मुख्य रूप से भौतिक क्षरण में, वह ओलावृष्टि, वर्षा और नदी का जल। ठीक है, अब है अगला पॉइंट, विंध्याचल पर्वत पर्वत के वनों में यह सामान्यतः देखा जाता है कि वृक्ष की जड़ें जो है पत्थरों को बेध देती है और समय के साथ जड़ों की अरीय वृद्धि से चट्टानें विघटित हो जाती हैं। देखिए विंध्याचल पर्वत में जो वन है उसमें सामान्यतः यह देखा जाता है कि वृक्ष की जो जड़ें होती है वो पत्थरों के अंदर चली जाती हैं और जब समय के साथ साथ पेड़ बड़ा होता है तो वो पत्थर जो है अपने आप स्वतः टूट जाते हैं और फिर मिट्टी का रूप ले लेते हैं। अब तीसरी प्रक्रिया है रासायनिक क्षरण की। देखिए यह जो महत्वपूर्ण प्रक्रिया है जल अपघटन की है, जिसमें H plus O H आयनों में विघटित हो जाता है, जो सिलिकेटो जैसे ऑर्थोलेज प्रक्रिया करके मृत्तिका बनाता है। इसकी चर्चा मैंने पहले भी करी कि पानी जब रासायनिक अभिक्रिया कर लेता है चट्टानों के बीच में, तो उस प्रक्रिया को हम लोग रासायनिक क्षरण कहेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या लिखा गया। अब है दोस्तों खनिजीकरण व ह्यूमसीकरण। देखिए नए बने मृदा में जो है पादप जंतु ये सब विकसित नहीं होते हैं और ऐसे मृदा में शैवाल, लाइकेन, मॉस आदि उगते हैं और अपने जो है उगते हैं और अपनी मृत्यु के साथ अपक्षय से कार्बनिक पदार्थ प्रदान करते हैं। और ये कार्बनिक पदार्थ डेब्रिस कचरा फिर से अपेक्षाकृत सरल रूप में विघटित होता है और फिर प्रोटीन, वसा, मोम आदि विघटित हो जाते हैं, ये सब चीज़ों में वो परिणत हो जाता है। और फिर क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड जल और खनिज में विखंडित होकर हम लोगों के सामने आता है, तो यही क्रिया खनिजीकरण कहलाती है। ठीक है, और इस क्रिया के बाद जो बचता है उसे हम लोग ह्यूमसीकरण ह्यूमस कहते हैं और इसके बनाने की क्रिया ह्यूमसीकरण कहते हैं। अब मैं इसको अच्छे से समझा देता हूँ। देखिए जब मिट्टी नया नया बनता है, ठीक है, उसमें जो है पेड़ पौधे जीव जंतु नहीं होते क्योंकि उसमें कार्बनिक तत्वों की कमी होती है। तो इसके लिए होता क्या है कि हम लोग वहाँ पे कुछ कर नहीं सकते, ठीक है, तो स्वतः वहाँ पर शैवाल, लाइकेन, मॉस आदि उग जाते हैं, ठीक है। और फिर क्या होता है कि जब इस शैवाल, लाइकेन इत्यादि की मृत्यु हो जाती है तो जब इसके अपघटन से क्या होता है कि कार्बनिक पदार्थ का जन्म होने लगता है। कार्बनिक पदार्थ जो है वहाँ पर आ जाते हैं और ये कार्बनिक डेब्रिस जो कचरा जो है यह अपेक्षाकृत सरल रूपों में अर्थात छोटे छोटे रूपों में विघटित होकर कार्बन, प्रोटीन, वसा, लेनिन, मोम आदि के रूप में विघटित हो जाता है। और फिर क्या होता है, अब ये यौगिक जो है कार्बन डाइऑक्साइड, जल और खनिज के रूप में विखंडित होकर मिट्टी में आ जाता है और यही जो प्रक्रिया है खनिजीकरण कहलाती है। और जब यह खनिजीकरण होता है, इस प्रक्रिया के बाद जो भी चीजें बचती है उसे हम लोग ह्यूमस कहते हैं और इसको जो ह्यूमस के बनने की जो प्रक्रिया है वो ह्यूमसीकरण कहलाती है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या लिखा गया है। हमें दोस्तों कि ह्यूमस जो है यह एक अक्रिस्टलीय, कोलाइडी और गहरे रंग का पदार्थ है जो अधिकांश मृदा सूक्ष्म जीवों के लिए ऊर्जा व पोषक पोषक का स्रोत है। यह ह्यूमस मृदा की गुणवत्ता को बढ़ाता है। देखिए एक्चुअली होता क्या है कि जब ह्यूमस बनता है तो यह एक अक्रिस्टलीय, कोलाइडी अर्थात गाढ़े तरह का और गहरे रंग का पदार्थ होता है जो कि मिट्टी में मौजूद सूक्ष्म जीवों के लिए एक तरह से घर का काम करता है और उन सूक्ष्म जीवों को ऊर्जा और पोषक तत्व प्रदान करता है एवं ये ह्यूमस जो है मिट्टी की गुणवत्ता को बढ़ाता है, ठीक है। अब है कि कृषि और अति चराई के कारण हुए परिवर्तन, ठीक है। तो सबसे पहले हुआ है कि कृषि और अति चराई की वजह से पहला परिवर्तन हुआ पारंपरिक खेतों के द्वारा हुआ परिवर्तन और आधुनिक कृषि के कारण हुए परिवर्तन, ठीक है। इस दो तरह के परिवर्तन को हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब आगे का पॉइंट लिखा गया है कि अति चराई भी अधिकतम पशुधन उत्पादन के लिए भूमि संसाधन के दोहन का सह उत्पाद है, ठीक है। देखिए होता क्या है कि अगर पशु बहुत ज्यादा हो जाए और हम लोग क्या करें कि मिट्टी में मौजूद जो घास है उसकी बहुत ज्यादा चराई कर दें, मतलब उसको चरा दे पशु को, हम लोग उस उस घास को खाने को दे दें, तो इससे क्या होगा कि भूमि संसाधन का दोहन हो जाएगा। भूमि पर जो मौजूद जो घास घास स्थल पारितंत्र है उसका दोहन होगा। अब आप लोग ये समझ गए होंगे। अब आगे बढ़ते हैं कि अत्यधिक सिंचाई से लवणीकरण और जल प्लावन दोनों समस्याएं। देखिए अगर हम लोग मिट्टी में बहुत ज्यादा सिंचाई करें, ठीक है, तो इससे क्या होगा कि जो भूमि है वो लवणीकृत हो जाएगी और उसमें जल प्लावन अर्थात जल को भंडारित करने की क्षमता जो है उसकी समाप्त हो जाएगी, ठीक है। अब है रासायनिक उर्वरकों उर्वरकों को अत्यधिक मिलाने से मृदा में सूक्ष्म पोषकों की कमी हो जाती है और बच्चों में नाइट्रोसोएमिनिया बीमारी हो जाती है। देखिए अगर हम लोग रासायनिक उर्वरकों का अत्यधिक उर्वरकों का अत्यधिक उपयोग करें कृषि क्षेत्र में तो इससे क्या होगा कि मिट्टी के जो मिट्टी में जो सूक्ष्म पोषक होंगे जिसका जहाँ की आ, हम ये कह सकते हैं कि वो जो सूक्ष्म पोषक मर जाएंगे या फिर उसकी कमी हो जाएगी। तो इस तरह से जो है हम लोग इस रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग से जो प्राप्त फसल होंगे उसका जब हम लोग उपभोग करेंगे तो बच्चों में नाइट्रोसोएमिनिया बीमारी की आशंका बढ़ जाएगी। ठीक है, अब है अगला पॉइंट कि रसायन का अत्यधिक उपयोग पर्यावरण हितैषी जीवों को मार देता है। सही है, अगर हम लोग बहुत ज़्यादा रासायनिक उर्वरक या किसी भी रासायनिक का रसायन का उपयोग करें तो यह जो है पर्यावरण में जो मौजूद हितैषी जीव है, जो पर्यावरण को पर्यावरण को के हित को देखते हुए अपना काम करते हैं या फिर जो पर्यावरण को सुरक्षित रखते हैं, उनको ये जो रसायन है मार देता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे हम लोगों का क्या पॉइंट है डिस्कस करने के लिए। अगला पॉइंट है दोस्तों भूमि निम्नीकरण। तो भूमि निम्नीकरण को हम लोग ये कह सकते हैं कि भूमि की जो गुणवत्ता है उसको कैसे घटाया जा रहा है आजकल की दुनिया में, आजकल के समय में, इसकी चर्चा है। तो भूमि निम्नीकरण जो है भूमि की गुणवत्ता को कम करने की प्रक्रिया है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए एक्चुअली होता क्या है कि इसे मृदा उत्पादन करने की क्षमता में गुणात्मक मात्रात्मक सेवा वस्तु की कमी के रूप में परिभाषित कर सकते हैं। देखिए भूमि निम्नीकरण को इस तरह से भी हम लोग परिभाषित कर सकते हैं कि उसकी जो मृदा मिट्टी उत्पादन करने की क्षमता है वो घट जाएगी गुणात्मक रूप से, मात्रात्मक रूप से, और सेवा व वस्तु की कमी के रूप में जो है मिट्टी निर्माण की क्षमता घट जाएगी, तो इसे ही हम लोग भूमि निम्नीकरण कहेंगे। अब भूमि निम्नीकरण होता कैसे है, तो वनरोपण की वजह से होता है, खेती बहुत ज़्यादा खेती की वजह से होता है, नदियों पर बांध बनाने की वजह से, फिर औद्योगिकीकरण से होता है और फिर खनन से होता है। ठीक है, तो इस तरह की क्रियाओं की वजह से भूमि निम्नीकरण होता है। अब मैंने यहाँ पे लिखा है सारणी चार दशमलव तीन बुक पेज नंबर बानवे। आप लोग पेज नंबर बानवे बुक्स निकाल करके देख लेना। मुझे ये जरूरी नहीं लगा क्योंकि मैंने भूमि निम्नीकरण के बारे में बहुत सारी चर्चा पहले भी कर रखी थी। देखिए होता क्या है कि अगर हम लोग बहुत ज़्यादा वनरोपण करें तो इससे होगा क्या कि खेती और शहरी उपयोग के लिए वनों के विशाल प्रारक्षित क्षेत्रों को व्यापक स्तर पर पेड़ काटकर जो साफ कर दिया जाता है, तो इस वजह से जो है भूमि निम्नीकरण हो जाता है। ठीक है, अगर हम लोग इसी जगह पर वनरोपण करें तो फिर आ, ये हो सकता है कि भूमि निम्नीकरण की कुछ मात्राओं को कम किया जा सकता है। ठीक है, अब है अति चराई, अगर हम लोग बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा चराई कर दे तो भी भूमि निम्नीकरण होगा। ठीक है, औद्योगिकीकरण की वजह से भी ऐसा होता है, बहुत सारे जब औद्योगिक उद्योग धंधे उद्योग धंधे लगा दिए जाते हैं तो भूमि की गुणवत्ता में कमी आ जाती है। ठीक है, तो इस तरह की सारणी जो है वो बुक में दी गई, मुझे जरूरी नहीं लगा इसलिए मैंने उसको अपने इसमें मेंशन नहीं किया है। ठीक है, आप लोग देख लेना, और अगर मैं इसको मेंशन करता तो थोड़ा वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता, इसलिए मैंने इसको मेंशन नहीं किया है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। पर्यावरणीय निम्नीकरण से भूजल स्तर में कमी, भूमि निम्नीकरण, मृदा अपरदन व मरुस्थलीकरण। देखिए अभी तो अभी मैंने बात की मृदा निम्नीकरण। जब पर्यावरण का निम्नीकरण हो जाता है, हमारे आसपास में जो मौजूद आवरण है, पर्यावरण की चर्चा मैंने सबसे पहले वीडियो में भी करी थी कि हमारे चारों ओर से घिरा हुआ आवरण पर्यावरण है। जब पर्यावरण का ही निम्नीकरण होता है तो भूजल अर्थात भूगर्भिक जल के स्तर में कमी हो जाती है, भूमि निम्नीकरण हो जाता है अर्थात मिट्टी की जो गुणवत्ता होती है वो घट जाती है, मिट्टी उत्पादन की मृदा अपरदन हो जाता है, मिट्टी कट के यहाँ से वहाँ जाने लगता है या फिर मरुस्थल बनने लगते हैं। ठीक है, अब है कुछ सारणी दी गई है वही बानवे पेज में।
फोर पॉइंट फोर, तो आप लोग उसको भी देख लेना। बहुत बड़ा डेटा था इसलिए मैंने उस डेटा को इसमें सम्मिलित नहीं किया है, आप लोग देख लेना, याद करने समझने वाला कुछ नहीं है, बस याद करने वाला है, ठीक है। अब है वर्तमान में जो है भारत में तीस से पचास प्रतिशत भूमि निम्नीकरण हुआ है, जिसे बंजर भूमि कहते हैं। देखिए एक्चुअली हुआ क्या है कि जो मिट्टी थी उसकी गुणवत्ता इतनी कम हो गई कि वो बंजर भूमि में तब्दील हो गया, अर्थात वहाँ पे कुछ अभी होने के लायक नहीं है, ठीक है। वो पूरा का पूरा सूखा हो चुका है, पूरा का पूरा जो है वो बेकार हो चुका है। तो इस तरह से अभी जो वर्तमान में भारत में जो तीस से पचास प्रतिशत भाग जो भूमि है भारत की, वह जो है बंजर भूमि के रूप में हम लोगों के भारत में विद्यमान है, ठीक है। अब है जो बंजर भूमि को हम लोग ठीक करें, उसको किस तरह से बंजर भूमि को खत्म करें, उसके लिए कौन कौन सी क्रियाएं चलाई जा रही है, हम लोग वो देख लेते हैं परियोजनाएं। तो उनमें से आते हैं समेकित वेस्टलैंड विकास परियोजना, ठीक है, पहला है ये। अब चलिए देखते हैं दूसरा कौन सा है। दूसरा है कुछ गैर गैर सरकारी संगठन भी इस दिशा में प्रयास कर रहे हैं। फिर है निवेश प्रोत्साहन परियोजना भी चलाई जा रही है। फिर वह बंजर भूमि विकास कार्यबल एक प्रमुख गतिविधि के रूप में राजस्थान में चरागाह का विकास का काम किया है। ये जो बंजर भूमि विकास कार्यबल है, इन्होंने बंजर भूमि में चरागाह का ये विकास का काम जो है इन्होंने किया है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे किस किस बातों की चर्चा हुई है। देखिए अब है मृदा अपरदन, मिट्टी कटने की प्रक्रिया। इसमें होता क्या है कि मृदा की जो ऊपरी परतें होती हैं वो हट जाती है और पवन तथा जल के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर चली जाती है, ठीक है। और इस प्रक्रिया द्वारा द्वारा जो है खनिज कण, कार्बनिक तत्व और पोषक मृदा जो है मिट्टी से निकलकर दूसरी तीसरे जगहों पर चली जाती है। और फिर यह जो मृदा है साधारण रूप से सरिताओं और जलाशयों में प्रदूषक बन जाती है, अर्थात नदियों को भरने का काम करती है। यह जो मिट्टी जो उड़ उड़ कर यहाँ से वहाँ चली जाती है पवन तथा जल के माध्यम से, तो ये क्या होती है, जो नदियाँ होती है, जो भी सरिताएं होती है, जलाशय होती है, उनके गड्ढों को भरने का काम करती है। इस तरह से ये जो है सरिता और जल जो जलाशयों के लिए एक तरह से प्रदूषक बन जाती है, क्योंकि ये उनके गड्ढों को भर देती है, उनके प्रवाह को, उनके रास्ते को अवरुद्ध कर देती है। अब अगला टॉपिक है भूमि उपयोग योजना और प्रबंधन। देखिए अब इस टॉपिक में ये कहा जा रहा है कि हम लोग भूमि का उपयोग कैसे करें, इसके लिए किन किन योजनाओं को बनाएं और इसका जो बचाव कैसे करें, ठीक है। बढ़ती जनसंख्या के लिए जो है भोजन के लिए, खेती के लिए अधिक भूमि की आवश्यकता है, ठीक है, सही बात है। अगर जनसंख्या बढ़ेगी तो भोजन की आवश्यकता जो है वो बढ़ेगी, इसलिए खेती के लिए अधिक भूमि चाहिए, ठीक है। अतः उर्वर कृषि भूमि का जो है गैर कृषि कार्यों जैसे सड़कों और इमारत के निर्माण के लिए अतिक्रमण कम से कम होना चाहिए। जैसे कि अब अगर मान लिया जाए कि कुछ कृषि भूमि है जो उर्वर है, जिससे बहुत सारे फसल उगाए जा सकते हैं, अब उनकी उन जो कृषि भूमि को हम लोग क्या करें कि गैर कृषि कार्यों जैसे सड़क और इमारत के निर्माण के लिए उन कृषि भूमियों का उपयोग ना करें जो कि उर्वर है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या लिखा गया है। हमारा अगला टॉपिक है दोस्तों मृदा प्रबंधन। अब मिट्टी के प्रबंधन को कैसे किया जाए, अर्थात मिट्टी का बचाव कैसे किया जाए। तो सबसे पहला है कि ए नंबर में है मृदा अपरदन को कम करे या रोके, जैसे अर्थात मिट्टी की कटाई को हम लोग कम करें या फिर रोक दे, पहला है। दूसरा है कि मिट्टी की उत्पादकता को पुनः प्राप्त करें, अर्थात जब हम लोग बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा और कृषि कर लेते हैं किसी एक निश्चित भूमि पर तो उसकी उत्पादकता घट जाती है, तो हम लोग किस तरह से उसको पुनः से प्राप्त करें कि वो ज़्यादा से ज़्यादा फसल हम लोगों को दे, ठीक है। तो उसके कुछ तरीके दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मृदा मृदा अपरदन को कम करना या रोकने के तरीके को, ठीक है। तो सबसे पहले घास, झाड़ियों और वृक्षों को लगाएं हम लोग, ठीक है, घासों, झाड़ियों और वृक्षों को, और ऐसे निकासी तंत्रों का निर्माण करें जो मुक्त और नियंत्रित जल प्रवाह को रोक सके। अर्थात मिट्टी तब कटती है जब बाढ़ आ जाता है, नदियों की क्षमता हद से ज़्यादा हो, हो जाती है, तो जो नदियों का जो जल होता है वो अपने आसपास की मिट्टियों को काट कर बहा कर ले जाता है। तो यहाँ कहा गया कि ऐसे निकासी तंत्र का निर्माण किया जाए कि जो कि मुक्त हो और अनियंत्रित, जो नदियों में जो जल प्रवाह है अनियंत्रित उसको रोका जा सके और फिर मृदा की अपरदन को कम किया जा सके। अब है हम लोग बात कर लेते हैं इस पार मृदा की उत्पादकता को कैसे पुनः प्राप्त करें। तो सब्जियों का चक्रण करें, जैसे मटर और फलों से पोषक की कमी को दूर करने देखें। अब सब्जियों का चक्रण करें, इसमें होता क्या है कि दो सब्जियों के बीच कुछ समय का गैप दे देना, अर्थात एक सब्जी लगाने के बाद कुछ समय के लिए उस खेती को उस उस भूमि को छोड़ देना, या फिर आ, उसके बीच में किसी तिलहन दलहन तिलहन का जो है फसल लगा देना, ताकि जो है क्या हो सकता है कि मृदा की उत्पादकता को पुनः से प्राप्त किया जा सकता है। अब फसलों की बेकार जड़ों को खेतों में छोड़ना, जिससे कि मृदा अपरदन से बचाया बचाया जाए। अब देखिए जब हम लोग खेतों से जो फसल ले आते हैं तो उसकी जड़ों को वही छोड़ देना चाहिए। इससे क्या होगा कि मिट्टी कटेगी नहीं, क्योंकि जड़ जो है जड़ें जो है मिट्टी को पकड़े हुए रहती है, और अगर हम लोग उसी जड़ को उखाड़ दे तो मृदा अपरदन बढ़ जाएगा, ठीक है। इस तरह से मृदा प्रबंधन को नुकसान होगा। अब देखते हैं कि अगले पॉइंट में क्या लिखा गया है। अगला पॉइंट है जल के प्रवाह से पतली नहरें या नाली बन जाती है और उनके उनसे गहरी संकरी घाटियों का विकास होता है, जिससे दर्रा बन जाते हैं। प्रसिद्ध चंबल के दर्रे इसी गहन मृदा अपरदन के फलस्वरूप बने। देखिए जब जल का प्रवाह पतली नहरों या नालियों से होता है तो उनके उनसे होता क्या है कि गहरी घाटियों का विकास हो जाता है, ठीक है। जब बहुत ज़्यादा पतली नली नली या नहर से नदी आ, मतलब पानी बहती है तो बहुत बड़ा गड्ढा संकरा घाटी बन जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा संकरा गड्ढा बन जाता है। अच्छा, हम ये कह सकते हैं कि गड्ढा बराबर होता है, किंतु बीच या आसपास में जो बहुत बड़े गड्ढे का निर्माण हो जाता है, जिसे हम लोग दर्रा कहते हैं, और प्रसिद्ध चंबल का जो दर्रा है इसी प्रक्रिया के फलस्वरूप हुआ है। अब देखिए कुछ पॉइंट्स है कि महाराष्ट्र, केरल, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटों पर पत्थर की चौड़ी दीवार का निर्माण समुद्री लहरों और धाराओं से अपरदन को नियंत्रित करने में बहुत प्रभावी सिद्ध हुआ। देखिए मध्य प्रदेश, केरल, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटों पर जो है समुद्री तटों पर पत्थर की चौड़ी दीवार और फिर समुद्री लहरों और धाराओं धाराओं मतलब चौड़ी दीवार का निर्माण किया गया है, जिससे कि समुद्री लहरों और धाराओं से मिट्टी अपरदन की मात्रा को कम किया जा सके, ठीक है।
अब है अगला पॉइंट कि पर्वत व पहाड़ी क्षेत्रों में स्वप्रवर्धनों, वृक्षों और झाड़ियों की रोपाई से दाल मजबूत होती है ढाल मजबूत होती है तथा चारा मिलता है। देखिए, हम पर्वतीय और पहाड़ी क्षेत्रों में अगर हम लोग ऐसे वृक्ष और झाड़ी को रोप झाड़ियों को रोपे जिससे कि ढाल को मजबूत किया जा सके और चारा मिल सके, तो हमें ऐसा करना चाहिए। ठीक है, इस चैप्टर का जो एनालिसिस था यहीं पे समाप्त होता है दोस्तों। हम लोग बढ़ते हैं सीधे अपने एम सी क्यू की ओर। ठीक है, तो पिछले चैप्टर्स में जो पिछले वीडियोज में हमने डिस्कस कर लिया था उन्नीसवें नंबर क्वेश्चन तक, आज हम लोग बीसवां नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे और इसी आज इसी तरह एम सी क्यू को भी खत्म कर देंगे। सबसे पहला है कि भारत में मृदा के कितने प्रकार होते हैं। ठीक है, तो हमारा जो ऑप्शन जो आंसर है वो होने वाला है हमारे भारत में मृदा के छह प्रकार होते हैं। तो इस तरह हमारा डी वाला जो ऑप्शन है वो सही है। तो इसकी चर्चा मुझे करना शायद ज़रूरी नहीं लग रहा है, मैंने पहले ही इस सब की चर्चा कर ली है। ठीक है, सीधे सीधे हम लोग इसका एनालिसिस जो है कर लेते हैं सीधा सीधा, फिर उसके बाद अपने इस चैप्टर को यहीं क्लोज करेंगे। इक्कीसवां नंबर है कि मृदा का निर्माण मुख्यतः कितने तरीकों से होता है। हमारे ऑप्शन है चार, छः, दो और इनमें से कोई नहीं। हमारे इस प्रश्न का जो सही उत्तर होने वाला है दोस्तों वो होने वाला है चार। ठीक है, अर्थात मृदा का जो निर्माण है वो चार तरीकों से होता है। इसकी चर्चा मैंने पहले भी की थी, क्षरण, भौतिक क्षरण, रासायनिक क्षरण, खनिजीकरण और चुंबकीकरण से। ठीक है, तो आगे बढ़ते देखते हैं अगला प्रश्न कौन सा है। हमारा जो अगला प्रश्न है वो ये है कि कोई भी प्राकृतिक प्रक्रिया जिससे मृदा टूटती है क्या कहलाता है। देखिए, जब किसी भी प्रक्रिया से मिट्टी टूटने लगती है संघनन, तो उस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं। हमारे ऑप्शन है संघनन, क्षरण, निक्षेपण व घर्षण। हमारे इस प्रक, जो इस प्रश्न का जो उत्तर होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों क्षरण। मृदा के टूटने की प्रक्रिया जो है क्षरण कहलाती है। इस तरह की प्रक्रिया में क्या होता है कि जो चट्टानों का चट्टान अपने आप में टूट जाते हैं और फिर मिट्टी का निर्माण करते हैं। हमारा तेईसवां नंबर क्वेश्चन है कि कृषि एवं अति चराई से मुख्यतः कितने तरह के परिवर्तन होते हैं। ऑप्शन है तीन, एक, चार, दो। तो कृषि और अति चराई से मुख्यतः दो तरह के परिवर्तन होते हैं, इसकी भी चर्चा मैंने पहले करी है। और वो दो तरह के परिवर्तन कौन है? पारंपरिक खेतों के द्वारा हुए परिवर्तन और आधुनिक कृषि से हुए परिवर्तन। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न हम लोगों के लिए कौन। हमारा अगला प्रश्न है कि रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग से कौन सी बीमारी होती है। हमारे ऑप्शन है नाइट्रो नाइट्रोसोएमीनिया, निमोनिया, पेलाग्रा और एनीमिया। हमारे इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों हमारे रस, हमारे आसपास में रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग से नाइट्रोसोएमीनिया नाम की बीमारी होती है, जो कि बहुत खतरनाक बीमारी होती है। ठीक है, ये वाला भी हम लोगों ने चर्चा कर ही रखा था पहले ही। अब हमने हम अपने पच्चीसवें नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं कि हमारा पच्चीसवां नंबर प्रश्न क्या है। वर्तमान में भारत का कितना प्रतिशत भाग बंजर है? ऑप्शन है तीस से पचपन प्रतिशत भाग, तीस से पचास प्रतिशत भाग, पच्चीस से पचास प्रतिशत भाग और बीस से बाईस प्रतिशत भाग। ठीक है, हमारे इस प्रश्न का जो सही उत्तर होने वाला है दोस्तों वो होने वाला है तीस से पचास प्रतिशत भाग। इसकी भी चर्चा मैंने पहले ही कर रखी है, मुझे नहीं लगता इसकी चर्चा करने की दोबारा जरूरत है मुझे। ठीक है, अब अपने अगले प्रश्न को देख लेते हैं।
हमारा जो छब्बीसवां नंबर क्वेश्चन है वो ये है कि मृदा प्रबंधन के मुख्यतः कितने तरीके हैं। ऑप्शन है तीन, चार, दो और एक। तो मृदा प्रबंधन के जो मुख्यतः दो तरीके हैं उसकी भी चर्चा मैंने पहले ही करी है, और वो तरीके हैं मृदा अपरदन को कम करना या रोकना, मृदा की उत्पादकता को पुनः प्राप्त कर लेना। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है और उसकी चर्चा कर लेते हैं। हमारा सत्ताईसवां प्रश्न है कि वो जल के प्रवाह प्रवाह से बने संकरी घाटी क्या कहलाते हैं। ऑप्शन है दर्रे, खाड़ी, नदी, तालाब। इसकी भी चर्चा मैंने पहले ही करी है कि जो जल के प्रवाह से जो संकरी घाटियां बनती हैं उसे हम लोग दर्रा के नाम से जानते हैं। ठीक है, हम अपने अट्ठाईसवें प्रश्न को देख लेते हैं। मृदा अपरदन को कैसे कम कर सकते हैं? तो घास उगाकर, बी झाड़ी लगाकर, सी वृक्ष लगाकर, डी इनमें से कोई नहीं। इस क्वेश्चन में थोड़ा मिस्टेक है दोस्तों, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर जो है हमारा ए ऑप्शन भी सही होगा, हमारा बी ऑप्शन भी सही होगा और सी हमारा ऑप्शन भी जो है सही होगा। तो डी वाला जो इनमें से कोई नहीं, यहाँ पर मुझे लिखने में मिस्टेक हो गया, यहाँ पे होने वाला है सभी। ठीक है, तो घास लगाकर, वृक्ष लगाकर और झाड़ी लगाकर हम लोग मृदा अपरदन को कम कर सकते हैं। हम अपने उनतीसवें नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। मृदा की ऊपरी परतों का हटना क्या कहलाता है? तो ऑप्शन है क्षरण, मृदा अपरदन, संघनन और मृदा निक्षेपण। तो हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर होगा मृदा अपरदन। मृदा अपरदन में क्या होता है, मिट्टी की कटाई हो जाती है और उसका जो परत है उड़कर या फिर कट के नदी जल नदी के जल के माध्यम से या फिर पवनों के माध्यम से यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ जो है चला जाता है। ठीक है, हम अपने लास्ट प्रश्न को देख लेते हैं, इसके बाद यह जो चैप्टर है यहीं पे खत्म होगा। तीसवां नंबर प्रश्न है, अत्यधिक सिंचाई से क्या होता है? जल प्लावन, लवणीकरण, ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो हमारा सही उत्तर होगा वो होगा सी। अगर हम लोग बहुत ज्यादा सिंचाई करें तो जो मिट्टी है वो लवणीकृत हो जाएगी और फिर जो जल प्लावन की जल प्लावन है, जल धारण करने की शक्ति जो है मिट्टी की खत्म हो जाएगी। तो इस तरह से ये वाला जो वीडियो था, ये वाला जो चैप्टर था, चैप्टर चार इकाई जो चार था, थल एवं जल संसाधन, नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधन, ये यहीं पे समाप्त होता है दोस्तों। आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। और हाँ, एक बात और दोस्तों, मैंने यह भरसक प्रयास किया है कि हर टॉपिक को कवर करवा पाऊँ, इसलिए आप लोग एनालिसिस और एम सी क्यू दोनों देखें ताकि आप लोगों का एग्जाम जो है वो बेहतर से बेहतर जा सके।